स्वास्थ्याद्षत्रको सबेपुरा कारिक्रम स्वास्थ दर्वन प्रतेग साता को सुप्रबार राती आर्टीस बजे हेपाल टेलेविजन पलास्थ कर दो दर्वन पलास्थ मोखिय जानुम बज़ बने बीरामी अब अस्पताल होई ना अस्पताल जे बीरामी को खरमा जानुब पर छभने अभियन का साथ इछे गामाना गाउपालिकामा हरे किसिम को कम्तिमा पनी यहारले दीन को अफ्तामा अथापा यह दीन ना सके पनी पन्रो दीन चे अर्वी फिल्रुको जे ने तियो गोयर चे शिवादीन भोवने इछा गामाना गाउपालिका का तमाम जनता हरू एती आभार होने चा अब चे अगे बिरामी अस्पिरल बिरामी पुखने कर से अभी छिनन रूप माँ असी वर्षा मंदा माथिका जाए बाहामा अर्लाइ अब तमाहे चोर्चोरी जे बाहरे गाये अब आमी जन पर दे चोर्चोरी बाहां चाहूं को बड़ी चाहा भागो नाले समरी परवरदन केंद्रा इस्थापन अगरने गाउमा अजे पनी सरुआरोको माहा मारीको न्यूट्रिशन को कुपसान को समस्या भागो बाहारा आमी चाहा इच्छा काम अना जोडियाको भरक्तुर माहान आर बाले का भंदे गार्ला कभिला हमा आमी चाहा इस्तो रूपा हैं आम्रो काम अरू समपन्ना गरने शक्थू पनी साहन गणीघीका माहा जेमा भाले का भागोरे काम एकतम गोणास्तरी को रूप में आमले करनू पर्शा भने रागी पर्णू कोलिके मा जहाशकीने गर्शुम् समाचार में आमी सुन्ने गर्शुम् यहटा हेल्ट सेंडर मा कदै सिटामल बनी पाईया नरे कुने जिल्लाको अस्पताल में जीवन जल्बनी पाईया नरे बनी राखदा हैरी आमरो नगर में पनी तियो इस्तितियां सागी बने रव जोईली पनी मा जहाशकीरया कुन्छू त्यो संदर में माईले स्वास्ट सिवा विवागेरनी आमरो बिवागे पर मुहलाई माईले पटक पटक मन्नी गर्शू खबर दार। आमरो खबरनी में कुने ही नाम में त्यो सुचिगिर्द गरेका आउशोदी आरू कम होनों उदाईना किसाबले गरिवी को कारण ले चेतना को कमी बागो कारण ले गर्दा रतो भागोलिक बिकटता को कारण ले गर्दा खेरी त्यांका जनता को अबस्ता त्यांता पचाडी परेको अबस्ता चरो वाले आपो पीरायमे उदाब उपचार गरना जानू पर सा बहनने कुरा पनी कमाई बुजनूंचा अईले कर्माशा जाए उपचार गरना जानुपर भनने कुरा जाए आको छाए आमीले माथी का जुन भुवाग माच यतना का कारेकर मारू लाई जाए मत्तो का साथ दियागा छाऊ आमरो अले केती अईले फोकुस के वे राको छा विपन्ना ना गरेकर कर्माउ जानुपर जान भुवाग मत्तो का जाए बनाउन ना स्वक्यों अईले फोकुन अईले कारेकर जाना जाना कारेकर जाना भनाउन ना स्वक्यों वाने स्वास्ट छाट शट्रकू व सबीकूरा कारिक्रम स्वास्ट अदर्वन प्रतेख साता को सुक्रबार राती 38 बजे नेपाल टेलेविजन पलास्ट